हेलो स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स आज आपका क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स का एग्जाम था। आई होप आप सभी का एग्जाम अच्छा गया होगा। और मैंने भी एग्जामिनेशन आपका पेपर देखा था, जो सेट था वो एग्जैक्टली तो मुझे याद नहीं कौन सा था, लेकिन आ, मुझे भी सही लगा एग्जाम। बहुत सारे स्टूडेंट्स के रिव्यू हैं, जैसे कि आप में से कुछ ने बताया या फिर कुछ जो फिजिकली मेरे टच में है उन स्टूडेंट्स ने बताया कि एवरेज पेपर था, लेकिन कुछ कुछ को टफ भी पेपर लगा। अगर मैं लिटरली कहूँ तो थोड़ा बहुत पेपर का जो लेवल था वो थोड़ा सा हाई था as compare to the previous year examination. And student, this paper was pretty good for those students who burned the midnight oil in their last year by their uh, by their practice, by their hard work. तो ऐसे स्टूडेंट के लिए जो जो पढ़ते हैं, जिन्होंने पढ़ा है, जिन्होंने सेल्फ पढ़ा है सब कुछ अपना, उनके लिए पेपर मैं नहीं मानता कि टफ पेपर था। हाँ, इतना ज़रूर है कि पेपर में वर्डिंग थोड़ी सी है कि मतलब आपको पेपर एकदम नहीं दे दिया आपको निकाल कर क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन आपको थोड़ा सा क्वेश्चन को लपेट कर दिया गया, थोड़ा सा पेश किया गया आपके सामने, ऐसा कुछ हुआ है क्वेश्चंस में, ठीक है ना। और कुछ कुछ सेट में तो बहुत ही अच्छा पेपर आया, कुछ कुछ सेट में किसी किसी स्टूडेंट को लग रहा है कि उनके साथ थोड़ा सा जस्टिस नहीं हो पाया, ठीक है ना। लेकिन ऐसा नहीं है, पेपर सही आया है। वैसे आप इस सच को जितना जल्दी मान लें तो उतना अच्छा रहेगा, ठीक है ना। असल में पेपर आना ही ऐसे चाहिए, ठीक है ना, पेपर आने ऐसे चाहिए। अब आप ही इस क्रांति के शिकार आप ही हुए कि यहीं से शुरुआत हुई पेपर के आने की, कि आप ही को पहला पेपर मिला, वरना इससे पहले के पेपर ऐसे होते थे, प्रेडिक्टेबल पेपर टाइप होते थे। इस बार का पेपर थोड़ा बहुत अनप्रेडिक्टेबल टाइप था, ठीक है। एक बात तो ये, अब मैं स्टूडेंट्स ये बोलने के लिए आपको यहाँ पर नहीं बैठा, मैं अक्सर स्टूडेंट्स के साथ कभी पिछले गए हुए पेपर के बारे में डिस्कशन करता भी नहीं हूँ, ठीक है। अब मैं आपको ये भी नहीं कहूँगा कि क्यों, क्योंकि मैंने आपको कुछ टॉपिक्स बताए थे कुछ दिन पहले, मैंने कम्युनिटी टैब में भी वो डाला था फिजिक्स का, कि मैंने कहा था इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, अगर आपने वो देखे होते तो बेनिफिट होता उससे आपको, सिर्फ देखना ही नहीं, उन पर आपने एनालिसिस अगर किया होता कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट मिला होगा उसका। मैं इन बातों को बोलना नहीं चाहता, ठीक है ना। मैं ये नहीं चाहता कि आप फिजिक्स में हम डिस्कशन करें और ना ही आपको अब करना है, ठीक है ना। जो फिजिक्स आपने करा वो बेस्ट है। मैं आपके सामने एक लाइव एग्जांपल हूँ, जब मैं क्लास टेंथ में था स्टूडेंट, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को ऐसी प्रॉब्लम होगी इसलिए फटाफट बोल देता हूँ। जब मैं क्लास टेंथ में था तो मुझे भी ना फील हुआ एग्जाम से आने के बाद मैथ्स के पेपर में कि मुझे लगा कि मैंने अरे ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ऐसा लगा मुझे कि मैंने ये नहीं करना था, ये नहीं करना था, एक रिग्रेशन फील हो रहा था, ठीक है ना। लेकिन स्टूडेंट वो नहीं, ऐसे नहीं करना चाहिए, तभी तो मैं बोल रहा हूँ आपको ये बात, तो ठीक है ना। तो स्टूडेंट जब मैंने ऐसा किया तो मेरे then I had got a 95 marks in mathematics at that time, उसमें मेरे 95 मार्क्स आए थे मैथमेटिक्स में। तो, तो ऐसा नहीं होता, वो आपको लगता है क्योंकि ना आप सोच रहे हैं अपने तरीके से, आपका तरीका वहाँ पर लागू नहीं होता। कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जिन्हें लग रहा होगा पेपर बहुत अच्छा गया और उनके नंबर कभी कभी कम आ जाते हैं। हो सकता है आप दो फ्रेंड्स आपस में बात कर रहे हैं, एक ने कहा कि भाई मेरा पेपर तो बहुत अच्छा गया, दूसरे को लग रहा है मेरा ख़राब गया, और उल्टा हो जाता है, मार्क्स उल्टे हो जाते हैं, मार्क्स में इंटरचेंज हो जाते हैं मार्क्स फाइनल में, क्योंकि आपके लगने ना लगने से कुछ नहीं होगा। और आपने, मुझे पता है कि लगभग लगभग आपने अटैम्प्ट तो कम से कम किया ही होगा, ठीक है ना। मैं ऐसा पहले नहीं कहता कि अटैम्प्ट करके आ जाना, कुछ भी लिख के आ जाना, लेकिन क्योंकि अब आपका पेपर हो चुका है तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर अटैम्प्ट भी आपने कुछ क्वेश्चंस करे हैं तो कहीं ना कहीं आपको अच्छे मार्क्स ही मिलेंगे, ठीक है ना। तो मैं सबसे जो फर्स्ट आपसे जो मैं बात कहना चाहता हूँ वो ये कि स्टूडेंट अभी आपका कुछ नहीं गया हाथ से, केमिस्ट्री का पेपर, मैथ्स का पेपर है, मेजॉरिटी अभी आपके हाथ में है, अच्छा मुझे एक बात बताएँ, अगर आपके हंड्रेड में से ना मान लिया सेवेंटी मार्क्स आ गए फिजिक्स में अच्छा सेवेंटी ज़्यादा हो गए, चलो सिक्सटी आ गए, मैं कहता हूँ फिफ्टी आ गए, फोर्टी फाइव आ गए, फोर्टी फाइव तक जाता हूँ हंड्रेड में से, इतने आ जाएँगे पक्का आपके जो जो देख रहे हैं। तो मुझे एक बात बताएँ, अगर यहाँ ऐसा हो गया और आपके मैथ में हंड्रेड में से आउट ऑफ हंड्रेड ही आ जाएँ, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड, क्या ये बेस्ट नहीं है? क्या आप इसे ले नहीं सकते? मैं तो एक्सेप्टेबल मानता हूँ इसे कि आपके अगर मान लिया फिजिक्स में कम भी आ गए हंड्रेड में से, अगर आपके फिफ्टी आ गए, अगर आपके hundred out of hundred mathematics में आते हैं, यू आर जीनियस, ठीक है ना। तो स्टूडेंट ध्यान रखना, अभी कुछ भी नहीं गया हाथ से, और, और अभी पहले से ही मत मान लेना कि अरे मैथ्स में कैसे आएंगे, आपने पढ़ा है, मैं उन स्टूडेंट से बात कर रहा हूँ जिन्होंने पढ़ा है, मेहनत करी है जिन्होंने, और ये पूरी बात उन्हीं के साथ चल रही है, ठीक है ना। बाकियों को अगर जिन्होंने मेहनत नहीं करी उनके साथ तो फिर वही लास्ट फाइव डेज टेन डेज देख सकते हैं आप, ठीक है ना। अदरवाइज जिन स्टूडेंट्स ने साथ साथ पढ़ा है, और हाँ मैं कुछ इंपॉर्टेंट बात करने के लिए यहाँ पर हूँ, मैं सबसे पहले वही कर लेता हूँ। रिग्रेशन फील नहीं करना, अभी रिग्रेट मत करना किसी चीज़ का। ये नहीं कि आप बोल रहे हैं कि अरे पेपर बेकार गया, सबका गया है, जिसका गया है तो सबके लिए पेपर एक ही लेवल का है, सबका बेकार गया। मार्किंग इस तरह की होगी कि सबके नंबर अच्छे आ जाएंगे फिजिक्स में, जो आपने सोचे भी नहीं होंगे। जैसे अनप्रेडिक्टेबल पेपर था ना, वैसे ही अनप्रेडिक्टेबल मार्क्स होने वाले हैं, एक बात तो ये सुन ले, ठीक है। और दूसरी बात स्टूडेंट ये कि अब मैं आगे की बातें बता रहा हूँ, क्योंकि जो चले गया उसको बिल्कुल भूल जाने में ही भलाई है, ठीक है ना, बिल्कुल भूल जाने में भलाई। क्योंकि मैं कहता हूँ आपको कि लास्ट में आप ये मत कहना कि हमने फिजिक्स के लिए सोचा था, कहीं आप दूसरों को सीख मत देना अगले साल कि भाई ऐसा मत करो कि हमने फिजिक्स का सोचा था ख़राब जाएगा, चलिए केमिस्ट्री का गया ख़राब, चलिए मैथ्स का गया ख़राब, हमने सोचा भी नहीं था, फिजिक्स में मार्क्स आपके अच्छे आ जाएंगे तब क्या करोगे, ठीक है ना। तो केमिस्ट्री में फोकस करो सबसे पहले, तो केमिस्ट्री को आप करना स्टार्ट करो। मैं केमिस्ट्री में ज़्यादा नहीं कहूँगा, केमिस्ट्री में रिवीजन करना स्टार्ट करो, जितना पहले का पढ़ लिया है, प्रीवियस ईयर पेपर निकालो। और एक बात अच्छे तरीके से समझ लो कि सीबीएसई ने जो जिस बार जिसको अथॉरिटी इस बार की मिली है पेपर बनाने की, जिस कमी, कम, कमेटी को, अब समझ जाओ कि पेपर की, पेपर का कुछ मूड इस तरह का है, सीबीएसई के एग्जाम पैटर्न का मूड इस तरह का है, फिजिक्स से अंदाज़ा लगा लो कि केमिस्ट्री में क्या हो सकता है। यानी क्वेश्चन पढ़ते समय क्वेश्चन को सोचो कि ये क्वेश्चन कैसे मिलेगा हमें, ये छोटी मोटी बातें हैं जो एक स्टूडेंट को खुद करनी चाहिए, यार आप करेंगे, ठीक है। तो केमिस्ट्री की प्रिपरेशन आराम से करो, मैंने बीच में एक रोड मैप भी बताया था, हो सके तो उसे फॉलो करने की कोशिश करो, या जो आपको बेस्ट लगता है वो करो। इधर उधर से सुनने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि आज आपको एग्जाम में पता चलेगा कि आप ही अकेले एग्जाम दे रहे थे, जो मैं बहुत पहले से कहता था, एग्जाम आज आप अकेले दे रहे थे। अब वो सीन याद करना जरा, और आगे के लिए याद करना, ट्वेल्थ हुआ इसके बाद बहुत कुछ होना बाकी है, आगे के लिए याद करके रखो कि वो सीन जब आप अकेले बैठे थे और जब आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा था तो क्या कोई आपको बताने आया उस समय, कहीं से हेल्प नहीं मिली, तब आपके पास कोई यूट्यूब में कोई सर्च करने का ऑप्शन नहीं था आपके हाथ में उस समय, ठीक है ना। तो फील होता है, वो सिचुएशन को ध्यान रखो हमेशा और आगे बढ़ो, ठीक है। तो केमिस्ट्री में ये करना, रिवीजन करो अपना। केमिस्ट्री में मैं ज़्यादा कहूँगा नहीं, क्योंकि मैथमेटिक्स की जिम्मेदारी मैंने आपकी ली थी, मैथमेटिक्स की जिम्मेदारी मैंने आपकी ले रखी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो उसके रिगार्डिंग मैं कुछ कहने जा रहा हूँ। मैं स्टूडेंट्स आपके लिए, हर तरह के स्टूडेंट के लिए, चाहे वो एवरेज स्टूडेंट हो चाहे वो टॉपर स्टूडेंट हो, इन दोनों स्टूडेंट्स के लिए, मतलब जो लीस्ट और टॉप कैटेगरी में, होगा मतलब पढ़ाई के हिसाब से पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा, उस हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ। तो मैं एक रिवीजन सीरीज चला रहा था, मैंने दो वीडियो लेक्चर उसके डाले हैं, ऑलमोस्ट आठ नौ क्वेश्चन एक वीडियो लेक्चर में होते हैं, ऑलमोस्ट वो थर्टी मिनट्स का वीडियो लेक्चर बनता है। उसमें मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराता हूँ। असल में वो मोस्ट प्रेडिक्टेबल क्वेश्चंस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं जो मैं करवाता हूँ आपको मैथमेटिक्स में। अभी मैंने बना बना के उसे रखा है, मैं जानबूझकर उसे नहीं डाल रहा क्योंकि आप सभी अभी केमिस्ट्री में अपने फिजिक्स में बिजी हैं और वो सही भी नहीं रहेगा कि करें। अब मैं एक बात आपसे लोगों से पूछना चाहता हूँ कि क्या मैं जो मैं वीडियो लेक्चर्स बनाए हैं, क्या मैं उन्हें रिलीज़ करना स्टार्ट करूँ स्मूथली, क्योंकि उसमें ऐसे क्वेश्चन हैं जो मैंने बताया मैथमेटिक्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद होंगे। अगर आप थोड़ा सा टाइम बचा पाएँ अपना केमिस्ट्री के लिए, जो कि बहुत अच्छी बात होगी, अगर आपने साल भर पढ़ा तो बचा पाओगे, एक घंटे का या आधे घंटे का टाइम अगर बचा पाओ और साइड से आप मैथ्स को भी पढ़ते रहो, क्योंकि ना एकदम से मैथमेटिक्स के पेपर के दो चार दिन बाद जब कॉपी खोलोगे ना तो थोड़ा सा प्रेशर बना रहेगा, ध्यान रखना। पहले से जो दबा के चलेगा बात को वो प्रॉफिट में रहेगा। हल्का सा मैथ्स को कोने में साइड में लेकर चलते रहो। केमिस्ट्री का पेपर है मैं जानता हूँ, लेकिन आपको साइड में मैथ्स को भी थोड़ा थोड़ा लेकर चलना है। जो टॉपिक्स आपको लगता है कि भाई ये डिफिकल्ट है, इसका कॉन्सेप्ट है, या फिर इसको थोड़ा सा प्रैक्टिस की इस पर रिक्वायरमेंट है, उसे अभी प्रैक्टिस करना स्टार्ट करो। प्रैक्टिस वाली चीज़ है ना, अभी से थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे काम करना स्टार्ट कर दो। जो नई सीखने वाली चीज़ें हैं, कुछ इंपॉर्टेंट उन्हें जरा करना स्टार्ट करो। उन दिनों जब छुट्टी पड़ेगी उन पर उन पर दोबारा रीप्रैक्टिस करना उन पर, ठीक है ना, जो आपको गैप मिला होगा केमिस्ट्री मैथ्स के बीच में, उसकी मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं आपसे एक सजेशन भी चाहता हूँ कि आप मुझे बता देना, क्योंकि वैसे मेरा अपना ओपिनियन तो यह है कि मैं आपकी केमिस्ट्री के अगले दिन के केमिस्ट्री के शाम से ही हम वीडियो लेक्चर डालना स्टार्ट करेंगे कि मे बी एक अवलांच ऑफ वीडियोस उस समय आ सकता है, थ्री वीडियोस पर डे के हिसाब से वीडियोस समय आने लगेंगे रिवीजन के, और कंप्लीट मैथमेटिक्स की आपकी तैयारी होगी। ये हर स्टूडेंट के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है, ठीक है ना, ये वाली बात। तो मैं सोच रहा था, फिर भी आप बता देना कि अगर आपको लगता है कि आपको प्रैक्टिस करनी तो मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट जैसा कहेंगे वैसा हम करेंगे। वो वीडियो मैं मैंने बना के प्रिपेयर कर चुका हूँ उन्हें, मैंने बस उन्हें वो करना है, पब्लिश करना है, ठीक है ना, तो आप मुझे बताएंगे। तो इसलिए ही करना है आपको। और मैं सबसे लास्ट बात जो जाते जाते दोबारा से कहना चाहूँगा वो ये कि फिजिक्स का पेपर आप ही अकेले नहीं हो अगर आपका बेकार गया तो, ठीक है ना, और आपको लग रहा है कि बेकार गया, वो एग्जामिनर की साइकोलॉजी है, एग्जामिनर को मिला हुआ पैटर्न है कि भाई इस तरह से कॉपी आपको चेक करनी है, ये करनी है, वो डिफरेंट चीज़ें हैं, ठीक है ना, उसमें आपको अभी चिंता नहीं करनी। इसके चक्कर में आप सब कुछ मत गवा देना, क्योंकि फिजिक्स में हो सकता है सबको कुछ अच्छा प्रॉफिट मिले, लेकिन केमिस्ट्री में वो बोलेंगे नहीं भाई हमने तो केमिस्ट्री का पेपर नॉर्मल दिया था। अब आप इस चक्कर में फिजिक्स के केमिस्ट्री का पेपर बेकार करके आ जाओगे तो पूरे रिस्पॉन्सिबल आप हो, ठीक है ना। तो मैं पूरा भरोसा दे रहा हूँ आपको कि फिजिक्स का पेपर आपका बेस्ट गया, आप कोई भी हो, कहीं पर भी बैठे हो आप, अगर आप ये सुन रहे हो, ठीक है ना, तो मैंने कह दिया फिजिक्स का पेपर आपका बेस्ट गया है। आपकी एक छोटी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स के पेपर को ये बात रहनी चाहिए कि एग्जामिनेशन में रिजल्ट देखने के बाद लगना चाहिए कि भाई फिजिक्स का नंबर से ज़्यादा ही आने चाहिए केमिस्ट्री मैथ्स में, तभी मैं मानूंगा आपने मेरी बात सुनी थी। केमिस्ट्री और मैथ्स के नंबर ज़्यादा ही आने चाहिए। जिसके भी केमिस्ट्री मैथ्स के नंबर फिजिक्स से कम आए तो कोई बात, फिर कुछ बात ही नहीं है फिर तो, ठीक है ना। तो स्टूडेंट इसको करो आप, ठीक है ना, और आराम से प्रिपेयर करो और कोई चिंता की बात नहीं है। सबका पेपर बेकार जाने वाला, मैं सबका पेपर गया है और बेकार भी गया है, अच्छा भी गया है, ठीक ठाक भी गया, ऐसा ही है सबका। समझ में आ गई बात? आराम से प्रिपरेशन करो और कोई भी अभी इस बात को सोचना ही मत, फिजिक्स के बारे में सोचो ही मत। अब फिजिक्स चले गया बस, अब क्लास ट्वेल्थ की फिजिक्स से छुट्टी पा लिया आपने। अब अगले अगर आप कुछ अच्छा करते हो तो यही चीज़ें दोबारा दोबारा तिबारा बार रिपीट होती रहेंगी और आप इसमें मास्टर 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 बनते रहोगे। और आपको सीखना है, लेकिन आज से कुछ सीखा उसे उसे इंप्लीमेंट में लाना, केमिस्ट्री में गलतियां नहीं होनी चाहिए जो आज हुई थी, ठीक है। तो स्टूडेंट्स अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, take care.